राजस्थान कॉंग्रिस के अंदरूनी संग्राम पर विराम लगने के बाद अब भविश्य में पार्टी का सियासी पता का थामने की पेश्पंदी का दौर शुरू हो गया है सूबे की सरकार और संगठन से बाहर हुए सचिन पाइलट राजस्थान की सियासी जमीन पर अपनी पकड कमजोर नहीं पढ़ने देने की हर एक मुम्किन कोशिश कर रहे हैं भविश्य की सियासत पर दाव लगाने की रणनीती के तहट अपने जन्मदिन के मौके पर सचिन ने सूबे की राजनीती में अपनी पकड कायम रखने का संदेश सीधे तोर पर दे दिया जन्मदिन को सियासी मौका बनाने के लिए सचन पाइलट के समर्थकों ने पूरे राजस्थान के करीब 190 विधानसवा शेत्रों के साथ ब्लॉक स्तर पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया साथ ही इसे कामियाब बनाने के लिए पाइलट समर्थक सूबे के कॉंग्रेस कार्यकरताओं ने 45,000 युनिट रक्तदान कर इस आयोजन को राजे के रिकॉर्ड बुक में दर्च करवा दिया जाहिर तोर पर इस आयोजन से सचन पाइलट ने मुख्यमंत्री और शोग गहलोत ही नहीं बलकि कॉंग्रेस नेत्रित्व को अपनी राजनीतिक शम्ता और प्रभास की धमक बची रहने की जहलत दिखा दी सचन ने इस आयोजन के जरिये राजस्थान के तमाम नेताओं को और दिल्ली में बैठे पार्टी हाईकमान को ये संदेश दे दिया है कि राजस्थान की जमीन पर उनकी शम्ता और उनका प्रभाव हर माइनों में बना हुआ है 35 दिनों की बगावत प्रक्रण के दौरान मुख्यमंत्री और प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष इन दोनों ही पदों से सचन पाइलेट को हटा दिया गया सचन का अभी सरकार में ना तो सीधे तोर पर कोई दखल है ना ही संगठन में प्रभाव राजनीती में इस मौजूदा स्थिती को उनकी कमजोरी ना समझ लिया जाए क्योंकि सचन के पास सरकार में कोई दखल नहीं है संगठन में उनका कोई प्रभाव नहीं है तो कहीं इस वज़ा से उनकी पावर को कमतर ना आका जाए इसी के मद्यनजर पाइलेट ने सूबे के सभी जिलो और विधानसभा शेत्रों में अपने सियासी आधार के कायम रहने का संदेश कुछ इस तरह से दे दिया कॉंग्रेस की अद्रूनी राजनीती के लिहाज से सचन ने अपनी ये ताकत उस समय दिखाई है जब बगावत प्रकरण के दौरान उनकी जगा गहलोत समर्थक जाट नीता कोविन सेंग डोटा सरा को प्रदेश कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया जा जुका है इतना ही नहीं प्रदेश संगठन से सचन पाइलेट के कई समर्थकों की विदाई भी हो चुकी है हाला कि ये बात अलग है जन्मदिन को सियासी मौका बनाने का पाइलेट का ये दाव कि सियास अंतोश के साथ जुड़ा नहीं है कॉंग्रेस हाई कमान ने बगावत प्रकरण खत्म करने के दौरान ही सचन पाइलेट और उनके समर्थकों की मुख्यमंतरी अशोग गहलोज से शिकायतों पर गौर कर इस पूरी समस्या का समधान निकालने का भरूसा दिया था अविनाश पांटे की शिकायते सचन पाइलेट ने हाई कमान से की तो ऐसे में हाई कमान ने अविनाश पांटे को कॉंग्रेस के प्रभारी महासचिफपत से हटा कर ये जिमेदारी अजय माखन को दे दी गहलोत सरकार के विश्वासमत हासल करने के तदकाल बाद ही अविनाश पांटे ने इस्तीफा दे दिया उनकी जगा अजय माखन को राजस्थान कॉंग्रेस का प्रभारी महासचिफप बनाया गया माखन पहले कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी के काफी करीबी माने जाते हैं वैसे सचन पाइलिट की राहूल और गांधी परिवार से निकटता किसी से छिपी नहीं है बगावत के 35 दिन के दौरान पाइलिट की घरवापसी में सबसे एहम भुमिका प्रियंका गांधी बाडरा ने निभाई है कॉंग्रेस महासचिफ प्रियंका गांधी बाट्रा उन 34 से 35 दिनों के दौरान लगातार सचन पाइलट के संपर्ग में रही और सचन को घरवापसी के लिए मनाती रही पाइलट समर्थकों की गहलोद गुट से जुड़ी शिकायतों पर गौर कर समधान निकालने के लिए सोनिया गांधी वरिष्ट नेता एहमद पटेल की अगुआई में तीन सदस्यों की समीती का गठन कर चुकी है इसमें एहमद पटेल के अलावा अजय माकर और पार्टी के स अंगठन महा सचिफ केसी वेनुगोपाल है इस समीती के सिफारिशों के बाद सचिन पाइलट की कॉंग्रेस की राजनीती में नई सम्मान जनक खुमी का तैय होगी यानि एक बार तीन सदस्यों की ये जो समीती बनाई गई है ये गहलोद वर्सिस पाइलट के घमसान को और ऐनां जनक तो जहाँ जयादा अच्छे से समझ लेर जो राज्य में माहौल बिगाड़ रहा है कौं है जो राज्य में कॉंग्रेस की चवई को को धूमिल करने के लिश दूमिल कर रहा है कौं है जो इस कूरे विवाद को तूल दे रहा इसका आकलन ये कमेटी करेगी और उसके बाद सचिन पाइलिट हो दिल्ली में कोई बड़ी जिम्मदारी दी जाएगी अब सवाल सबसे एहम ये उठता है पार्टी अलकमान ने जो समधान निकाला है क्या उस समधान के बाद कॉंग्रेस की अंदरूनी कलह हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गई है सवाल ये उठता है कि जो समधान निकाला गया है क्या उस समधान के बाद खत्म हो चुका है गहलोत वर्सिस पाइलेट का संग्राम तो इसका जवाब भी आपको देते हैं रजस्थान कॉंग्रेस के प्रभारी अजे माखन बीते बुद्वार को अजमेर प्रवास पर पुमुचे उन्होंने देहात और शहर कॉंग्रेस के पदादिकारियों के साथ बैठक ली इस दौरान माखन पदादिकारियों से अंदर बात कर रहे थे वहीं बैठक स्तल के बाहर सचन पाइलट के समर्थकों ने चिकित्सा मंतरी रगु शर्मा के खिलाफ जमकर नारे बाजी की रगु शर्मा को धोकेवास कहा उनके बैनर फाड़े और पाउ से उन बैनर पोस्टर्स को कुछला है आपको बता दे रगु शर्मा अशोग गहलोद के समर्थक माने जाते हैं अशोग गहलोद के बेहत खास हैं और पाइलट समर्थकों का कहना है कि रगु शर्मा ने सचन पाइलट के साथ धोके बाजी की इसलिए हम उनसे खफा हैं काफी देर तक सचन पाइलट के समर्थक रगु शर्मा के खिलाफ नारे बाजी करते रहें पाइलट समर्थकों का विरोध देखकर मौके पर रगु शर्मा समर्थक भी पहुँच गए और रगु शर्मा के समर्थन में नारे बाजी करने लगे दोनों पक्षों में टक्राफ की स्तीती बढ़ती गई और इससे पहले की टक्राफ होता पुलिस अधिकारी वहां पहुच गए दोनों को अलग-अलग करके मामला शांत करवाया जिससे ये साफ हुआ कॉंग्रेस में ना सिर्फ वरिष्ट नेताओं बलकि अब तक कार्य करताओं के बीच भी गुटबाजी है और सचन पाइलिट राजस्तान की राजनीती में अपना दबाब दिखाने की अपनी शम्ता साल लगे हुए हैं SPN 9 Newsroom की रिपोर्ट